जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं dainik rashifal दिनांक 13 जून 2021 रविवार के दिन का। तो आज के dainik rashifal के अनुसार आज का दिन 12 में से 5 राशि वालों के लिए लकी साबित होगा। इन 5 राशि वालों में आज है वृषभ, कर्क, कन्या, तुला और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि है, रविवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत पुनर्वसु नक्षत्र से होगी और मिथुन राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के बाईस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के सात बज के उन्नीस मिनट पर होगा। और आज राहु काल सायंकाल पाँच बज के चौंतीस मिनट से आरंभ होकर के तो शाम के सात बज के उन्नीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। और आज दिशा शूल रहेगा पश्चिम दिशा में। तो आज के दिन आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पश्चिम दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ शुभ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के तिरपन मिनट से आरंभ होकर के तो दोपहर बारह बज के अड़तालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ समय रहेगा। तो इस समय अवधि में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि मानसिक व शारीरिक रूप से आप स्वयं को तनाव मुक्त महसूस करेंगे। इस समय अपने लक्ष्य व कार्य के प्रति प्राथमिकता आपकी रहना ठीक रहेगी। कोई भूमि संपत्ति की खरीदारी संबंधी रूपरेखा आप बना सकते हैं। रिश्तों की मजबूती को बढ़ाने में आपका विशेष योगदान रहेगा। संतान संबंधी किसी बात को लेकर घर के वातावरण में कुछ उदासी आज हो सकती है। व्यापार व्यवसाय में किसी भी तरह की साझेदारी के लिए समय उत्तम है। आर्थिक पक्ष बेहतर है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। एक लाल पुष्प अर्पण करें और बैठ करके ओम घृणी सूर्याय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज जिनके रुके हुए कार्य हैं उनके रुके कार्य संपन्न हो जाएंगे। आज के कार्य आसानी से पूरे होंगे। घर की साज सज्जा व सुधार में समय व्यतीत कर पाएंगे। किसी समारोह में जाने का अवसर प्राप्त हो सकता है और वहां आपका वर्चस्व भी बना रहेगा। मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। आय की अपेक्षा खर्चों की अधिकता रहेगी, इसलिए खर्चों पर नियंत्रण रखें। व्यापार व्यवसाय संबंधी कार्य में भाग्य का पूर्ण रूप से सहयोग आपको मिल पाएगा, तो आर्थिक पक्ष भी इससे आपका बेहतर बना रहेगा। तो आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन सामान्य है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल सूर्योदय के समय अपने घर के ईशान कोण पूर्व दिशा में शुद्ध घी का दिया जला करके गायत्री महामंत्र का 108 बार श्रद्धापूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से जुड़ने का अवसर मिल पाएगा। धार्मिक क्रियाकलापों में भी व्यस्तता ज्यादा हो सकती है, जिससे तन और मन दोनों प्रफुल्लित आपके रहेंगे। मित्रों का साथ भाग्योदय कारक रहेगा। साथ ही कोर्ट आदि में यदि आपका कोई केस है तो स्थितियां आपके पक्ष में होने के योग हैं, परंतु अपने विरोधियों की गतिविधियों को नजरअंदाज बिल्कुल आप नहीं करें। व्यावसायिक गतिविधियों में अब सकारात्मक हलचल आपको देखने को मिलेगी, इससे आप आर्थिक पक्ष आपका बेहतर रहेगा। तो स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय तांबे के पात्र में शुद्ध जल, गंगा जल और गुलाब का पुष्प या पंखुड़ियां डाल करके तीन बार अर्घ्य प्रदान करें और ओम आदित्याय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि परिवार के साथ घर संबंधी वस्तुओं की खरीदारी में समय व्यतीत होगा। हास परिहास मनोरंजन भरा वातावरण मिलेगा। आप व्यापार व्यवसाय तथा पारिवारिक जीवन में बेहतरीन तालमेल बिठा करके रख पाएंगे। इतनी व्यस्तता के बावजूद भी आप सभी कार्यों को सहज तरीके से पूरा कर पाएंगे, परंतु अपने विरोधियों की गतिविधियों पर आज पैनी नजर बनाए रखें। व्यापार व्यवसाय में धन संबंधी मामलों व योजनाओं को कार्य रूप में देने के लिए दिन उत्तम है।
तो आज आर्थिक पक्ष आपका सामान्य है, स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन सामान्य है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय अपने पूजा स्थल पर शुद्ध घी का दीपक जला करके एक लाल पुष्प अपने इष्ट देवता के निमित्त अर्पण करें, इष्ट देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि दिन की शुरुआत बहुत ही सुखद रहेगी, कुछ नया करने की आपकी इच्छा पूर्ण हो पाएगी, भाग्य का साथ आपको मिलेगा, अपने कार्य के प्रति आपका उत्साह आपको अवश्य ही सफलता प्राप्त करवाएगा। किसी प्रियजन से मुलाकात के योग हैं, परंतु आज जल्दबाजी में कोई गलत फैसला लेने से आपको बचना चाहिए। युवा वर्ग को रोजगार के नए अवसर प्राप्त हो सकेंगे, जिसकी वजह से उनके अंदर आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। तो आज आर्थिक पक्ष आपका बेहतर है, स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन उत्तम है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय सूर्य देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, गुड़ घी की धूप अर्पण करें और बैठ करके ओम आदित्याय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि दिन आज आपका संपत्तिदायक रहेगा, भाग्य का साथ मिलेगा, कुछ समय से मन में चल रहा कोई द्वंद्व समाप्त होगा, अपने नजदीक नज़दीकी लोगों के साथ मुलाकात के योग रहेंगे, जिससे आपकी खुशी बढ़ेगी। अधिकतर काम समय पर आपके पूरे हो जाएंगे, जिसकी वजह से मन में संतोष बना रहेगा। घर में संतान की किसी नकारात्मक गतिविधि को लेकर क्लेश या कलह का वातावरण निर्मित हो सकता है, इसे दूर करने का प्रयत्न करें। कार्य क्षेत्र में आज बहुत अधिक मेहनत की आवश्यकता रहेगी, किसी प्रकार के धन संबंधी नुकसान होने की आशंका रहेगी, इसलिए आज आपको थोड़ा सतर्क रह करके कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता है। तो आज आर्थिक पक्ष आपका सामान्य रहेगा और स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन सामान्य है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय सूर्य देवता के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जला करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा सूर्य देवता का पूजन करें। सूर्य देवता को अर्घ्य प्रदान करें, एक लाल पुष्प अर्पण करें और बैठ करके ओम भास्कराय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला।
तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपकी परेशानियों में नज़दीकी रिश्तेदारों का पूर्ण सहयोग रहेगा। किसी वजह से आपको तनाव से काफ़ी राहत भी मिल पाएगी। किसी महत्वपूर्ण कार्य की नींव रखने के लिए आज का दिन उत्तम है। इस समय अतिरिक्त आय की प्राप्ति के प्रबल योग हैं। विरोधी सक्रिय होकर आपके कार्यों में विघ्न डालने की कोशिश कर सकते हैं। आज फिजूल खर्चे से आपको बचना चाहिए। पारिवारिक गतिविधियों पर बहुत अधिक अनुशासन रखना आपके लिए ठीक रहेगा। व्यावसायिक स्थल का माहौल शांतिपूर्ण पूर्ण बना रहेगा। तो आज आर्थिक पक्ष आपका मध्यम है। स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन मध्यम है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय अपने पूजा स्थल पर शुद्ध घी का दिया जला करके सूर्य देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, लाल पुष्प अर्पण करें और बैठ करके ओम आदित्याय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। लंबे समय से चली आ रही किसी चिंता व तनाव से आज आपको मुक्ति मिल पाएगी। बीमा निवेश जैसी आर्थिक गतिविधियों में व्यस्तता ज़्यादा रहेगी तो ठीक रहेगा। संपत्ति संबंधी विवाद किसी वरिष्ठ व्यक्ति की मध्यस्थता से हल हो जाएंगे। कहीं से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। धन प्राप्ति के भी प्रबल योग हैं। आर्थिक पक्ष में बहुत अधिक सुधार तो नहीं होगा, लेकिन आपके काम चलते रहेंगे। आज व्यावसायिक प्रतिस्पर्धा का प्रभाव आपके काम पर पड़ने वाला है। तो आज आर्थिक पक्ष आपका मध्यम है। स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन ठीक है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल सूर्योदय के समय सूर्य देवता को तीन बार अर्घ्य प्रदान करें और ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज अपने आसपास की गतिविधियों से अपना ध्यान हटा करके आत्म केंद्रित होने का प्रयत्न करेंगे तो आप सफल रहेंगे, जिससे कि आपको शांति व तनाव से भी मुक्ति मिलेगी। कोई महत्वपूर्ण अभिलाषा पूरी होने से मन आपका संतुष्ट रहेगा तथा नए, तथा नए काम की शुरुआत व योजना आप बना सकते हैं। और आत्म केंद्रित होने की वजह से आप नज़दीकी रिश्तेदारों के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। अपने व्यापार व्यवसाय को बढ़ाने के लिए किसी नए काम की शुरुआत संबंधी योजनाएं आप बना सकते हैं। कार्यस्थल में सहयोगियों की सहायता से सभी गतिविधियां सुचारू रूप से आपकी चलती रहेगी। तो आज आर्थिक पक्ष आपका मजबूत है। स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन मध्यम है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के पूजा स्थल पर शुद्ध घी का दिया जला करके एक लाल पुष्प अपने इष्ट देवता के निमित्त अर्पण करें और बैठ करके इष्ट देवता के नाम मंत्रों का 108 की संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको अपने काम का पूरा मेहनताना प्राप्त हो सकेगा। लोगों से भेंट, मुलाकात तथा सामाजिक सक्रियता बढ़ाने में आपको सफलता मिलेगी तथा आय में वृद्धि के योग है। यह समय आत्म अवलोकन और धन संबंधी मामलों का आकलन करने का उत्तम समय है, परंतु बहुत अधिक सोच विचार करने में कुछ उपलब्धियां आपके हाथ से निकल सकती है, इसलिए तुरंत निर्णय लेकर अपने काम की शुरुआत आज आपको कर देना चाहिए। साझेदारी संबंधी व्यावसायिक गतिविधियां सुचारू रूप से आपकी चलती रहेगी। तो आज आर्थिक पक्ष भी बेहतर है और स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन उत्तम है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका क्रीम रंग है। क्रीम कलर का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय सूर्य देवता को तांबे के पात्र में गंगा जल, शुद्ध जल, चंदन और लाल पुष्प डाल करके तीन बार श्रद्धापूर्वक अर्घ्य प्रदान करें। बैठ करके गायत्री महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपकी आदतों व दिनचर्या में आश्चर्यजनक सुधार के योग हैं। समाज में आपकी योग्यता व काबिलियत की सराहना होगी। बीमा निवेश जैसी आर्थिक गतिविधियों में व्यस्तता बनी रहना आपके लिए ठीक रहेगी। घर के बुजुर्गों के साथ किसी देव स्थान पर जाने का अवसर प्राप्त हो सकता है, परंतु आज दूसरों के झगड़ों में दखल अंदाजी करने से आपको बचना चाहिए, वरना आपको नुकसान हो सकता है। कारोबार में कुछ समस्याओं व परेशानियों का सामना आपको करना पड़ेगा, किंतु अपने स्वविवेक के तरीके से आप सभी कार्यों को सरलता से संपन्न कर पाएंगे। तो आज आर्थिक पक्ष आपका मध्यम है, स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन उत्तम है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में शुद्ध घी का दिया जला करके उगते हुए सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, एक लाल पुष्प अर्पण करें, मिठाई का भोग अर्पण करें और बैठ करके ओम भास्कराय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन।
मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आप बुद्धि बल व चतुराई से हर एक समस्या का समाधान निकालने में सफल रहेंगे और आपको अपने प्रयासों को लेकर के मन में संतोष का भाव रहेगा। विनम्रता व सौम्यता से फंसा हुआ पैसा निकालने में आप आज सफल हो सकते हैं, परंतु कोई जलन ईर्ष्या की भावना से आपकी आलोचना व निंदा कर सकता है, इसलिए थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता आज रहेगी। व्यापार कारोबार में नए नए तरीकों को अपनाना आपके लिए फायदेमंद रहेगा और आप अपनी मेहनत के द्वारा सफलता हासिल कर पाएंगे और आप सक्षम भी आज रहेंगे। तो आज आर्थिक पक्ष आपका मजबूत है, स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन बेहतर है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात किसी भी देव मंदिर में शुद्ध घी का दान करें, लाल पुष्प की माला अर्पण करें और बैठ करके अपने इष्ट देवता का यथाशक्ति नाम उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।